दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके network से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों अगर आप एंड्रॉयड यूजर है, चाहे आप Redmi का फ़ोन यूज करते हैं, Samsung का फ़ोन यूज करते हैं, अगर दोस्तों आपको कुछ इस तरह की प्रॉब्लम फेस होती है not registered on network, तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप किस तरह से कर सकते हैं, यही जानकारी आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। वीडियो छोटी होने वाली है, कुछ स्टेप्स आपको बताऊँगा, तो आपको फॉलो करना है जहाँ से आपकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन 101% हो जाएगा। तो ज़्यादा समय नहीं गवाते हुए स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों वही हर बार की तरह अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमारी वीडियो की हेल्प से हो जाए तो उम्मीद करूंगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। आपको सबसे पहले स्टेप के अंदर दोस्तों एक बार क्या करना है, नोटिफिकेशन बार को नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको फ्लाइट मोड देखने को मिल जाता है, आपको एक बार इसको इनेबल करना है और कुछ सेकंड्स का वेट करना है। 5 से 10 सेकंड के बाद आपको अगेन इस पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस जो आपके network है वो एक बार जाने के बाद दोबारा से आ जाएंगे। यहाँ से काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। आपको इस स्टेप को एक बार मस्ट ट्राई करना है। इसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। अगर आप Redmi का फ़ोन यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन ढूंढ लेना है, SIM card and mobile network. अगर आप Samsung कंपनी का फ़ोन यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर ढूंढना है कनेक्शन वाला ऑप्शन, तो आपको कनेक्शन पर क्लिक करना है। मेरे पास यहाँ Redmi का फ़ोन है तो मैं SIM card and mobile network पर क्लिक करूँगा। फिर हमें उस सिम को सिलेक्ट करना है जिस पर हमें ये प्रॉब्लम फेस होती है, या अगर हमने एक ही सिंगल ही सिम अपने फ़ोन के अंदर डाली हुई है हमें उस पर टैप कर देना है। तो ये कुछ ऑप्शंस निकल कर हमारे सामने आ जाते हैं, जैसे access point name, preferred network type, mobile network, use VoLTE. हमें एक्सेस पॉइंट नेम पर क्लिक करना है जिसको हम एपीएन बोलते हैं। उसके बाद हमें नीचे से इसको रीसेट कर देना है। फिर हमें यहाँ से बैक आना है, प्रीफेड network टाइप पर क्लिक करना है, नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। हो सकता है वो नीचे वाला 2G हो, 3G हो, तो उसको सिलेक्ट कर लेना, ये ऑटोमेटिकली बैक आ जाएगा। अगेन हमें इसी पर क्लिक करना होगा। फिर हमें जो सबसे ऊपर ऑप्शन दिया गया होगा, 4G हो सकता है, 5G हो सकता है, वोल्टी हो सकता है, LTE हो सकता है, आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको मोबाइल network पर टैप करना है। यहाँ से दोस्तों हमें ऑटोमेटिकली अपने मोबाइल network को सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों यहाँ से ऑटोमेटिकली हम सिलेक्ट नहीं कर सकते तो गाइज हमें यहाँ इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, हमें नेक्स्ट प्रेस करना है, ओके प्रेस करना है। यहाँ से हमें इसको ओके कर देना है। तो गाइज ये प्रोसेसिंग के अंदर चला जाएगा, ये सर्चिंग में लग जाएगा। यहाँ हमारे एरिया के आसपास जितने भी नेटवर्क्स अवेलेबल होंगे, जितनी भी सिम होती है उससे जुड़े हुए जितने भी नेटवर्क्स होते हैं वो हमारे सामने यहाँ पर आ जाएंगे। दोस्तों देखिए हमारे एरिया के आसपास जितने भी नेटवर्क्स थे वो हमारे सामने आ गए हैं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर Vi India, Reliance 4G, India Airtel two G, Jio four G, Jio five G. तो गाइज मेरे पास फाइव जी मोबाइल्स भी हैं और गाइज जो मैं जियो की सिम यूज करता हूँ फाइव जी नेटवर्क्स भी हैं। तो गाइज मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये यहाँ से आप देख लीजिए ये रजिस्टर्ड ऑन network हो चुकी है और जो हमारा एरर है वो है not registered on network. तो गाइज हमने अपनी सिम को यहाँ से रजिस्टर्ड कर दिया है और इस स्टेप के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो hundred and one percent solve हो जाती है। और उसके बाद दोस्तों आपको नीचे यूज वोल्टी वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, हमें इसको इनेबल ही रखना है। गाइज जो हमारी वॉइस क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी रहती है। फिर हमें यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन हो जाता है। अगर फिर कोई बंदा रह जाता है आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, कनेक्शन एंड शेयरिंग पर क्लिक कर देना है। हल्का सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे, reset wifi mobile networks and Bluetooth वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना और नीचे से इसको रीसेट कर देना है। फिर दोस्तों हमें यहाँ से सेटिंग के अंदर ही रहना है। और दोस्तों अगर हमारे पास Samsung कंपनी का मोबाइल है तो हमें सर्च बार पर क्लिक करना और यहाँ पर हमें सर्च करना होगा रीसेट network सेटिंग। तो गाइज हमारे सामने एक ऑप्शन आ जाएगा जहां से हम अपने network को रीसेट कर सकते हैं। लेकिन गाइज हमारा जो एम आई का फ़ोन है यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है, आपको सेटिंग के अंदर ही ढूंढ लेना है कनेक्शन एंड शेयरिंग वाला ऑप्शन और यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी सेटिंग कर लेनी है। अगर दोस्तों फिर भी कोई बंदा रह जाता है एक बार अपनी सिम को बाहर निकाल लीजिएगा, अच्छे से साफ उसका क्लियर कर देना और री इंसर्ट कर दीजिए। यहाँ से काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। और उसके बाद भी अगर कोई बंदा रह जाता है तो दोस्तों उनको दो काम कर लेने, एक तो अपने फ़ोन को अपडेट चेक कर लेनी है, अगर अपडेट आई हुई है अपने फ़ोन को अपडेट कर लेना है, और दूसरा दोस्तों नहीं तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए एडिशनल सेटिंग में आ जाना है। यहाँ से आपको अपने डाटा को सेव करके अपने फ़ोन को रीसेट कर देना है, जिसके बाद भी गाइज आपकी जो प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन हो जाता है। और उसके साथ ही दोस्तों एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करके जरूर से देखिएगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन हो जाता है। तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करना। तो मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.